Lord Krishna Naman, Lord Krishna Naman to all of you, my all sweet dear student, प्यारे विद्यार्थी। अब हम बात करेंगे animals of indian tropic forest. The tropical rain forest of India are found in Western Ghat and Assam. The two typical animals of the indian tropical rain forest are lion tailed macaque और सेकंड है एलिफेंट। लॉयन टेल्ड मकाऊ और bearded ape. The lion-tailed macaque or bearded ape lives in the rainforest of Western Ghat. Uh, a lion-tailed macaque has silver white mane surrounded the head, cheek and chin as in lion. यानी कि, अ, हम बात कर रहे थे यहाँ पे, अ, द लॉयन टेल्ड मकाऊ की, ठीक है। अ, ये स्पेशली, अ, जो है live in rain forest of Western Ghat, ये वेस्टर्न घाट के जो रेन फॉरेस्ट है वहाँ पे रहते हैं। अ, lion tailed macaque has, uh, silver white mane, यहाँ पे जो लॉयन टेल मकाऊ हैं ये क्या है, सिल्वर वाइट मैन जो हैं, अ, सराउंडेड द हेड, इनके, अ, पूरे हेड की तरफ जो है, अ, सिल्वर वाइट मैन पाए जाते हैं। चीक जो हैं, अ, एंड चिन लॉयन जैसे हैं, मतलब ये, अ, शेर जैसे इसका चीक और चिन देखने को, अ, देखने में लगता है। It feed itself on fruits, ये फ्रूट्स खाता है, सीड खाता है, यंग लीव्स यानी कि पत्तियाँ भी जो कोमल पत्तियाँ होती हैं उनको खाते हैं, स्टेम, फ्लावर एंड बड्स, इन सबको ये खाते हैं। It also eat insect under the bark of tree, ये, अ, छालों के अंदर यानी कि पेड़ की जो छाल होती है उसके अंदर जो इंसेक्ट रहते हैं उसको भी खाता है। It mostly live on the tree and is a good climber, ये मोस्टली ट्री यानी कि पेड़ों पर रहता है और एक अच्छा क्लाइंबर भी है। It rarely come down to the ground, और ये रेयरली ज़मीन पे आता है, रेयरली बहुत ही मुश्किल से ज़मीन पे आता है। एलिफेंट की बात करेंगे। Elephant is a well known animal of indian tropic rain forest. जो हाथी है वो बहुत ज़्यादा फेमस है और indian tropical forest यानी कि जो, अ, भारत के, अ, बरसाती वन है उनमें पाया जाता है। It has adapted to the climate of the rain forest as follow. Large fan like ear यानी कि बड़े-बड़े जो फैन जैसे कान होते हैं इसके। These help, elephant to hear even the very soft sound, ये बहुत सॉफ्ट साउंड सुन सकता है। Uh, keep cool in, uh, the hot and humid climate, ये ठंडे और, uh, गर्म, uh, ह्यूमिड क्लाइमेट यानी कि आर्द्रता वाले क्लाइमेट में देखने को मिलता है। The, uh, thin skin over the ear can lose heat quickly, इसके कान के पा-, कान के ऊपर, uh, जो स्किन होती है वो पतली होती है जिससे कि ये हीट को लॉस कर सकता है वहाँ से। लार्ज ट्रंक यानी कि इसके पास लार्ज ट्रंक पाया जाता है। Elephant has a strong sense of small smell, it smell through its trunk, it uses its trunk for holding and picking up things included its food, यानी कि ये ट्रंक अपने ट्रंक के द्वारा होल्ड करता है, पिक करता है, अ, भोजन को, अ, Tusk, the tusk of elephant are its modified teeth, यानी कि इसके जो दांत होते हैं वो टस्क में मॉडिफाइड हो जाते हैं। It uses its tusk for digging the root of food, यह मतलब डिगिंग करता है, खुदाई करता है इन टीथ के द्वारा भोजन के लिए। Tearing the bark of tree, और जो पेड़ की छाल है उसे फाड़ने का कार्य करता है। गेट द इनसाइड पल्प, इसके uh, uh, अंदर के पल्प के लिए। Tusk enable elephant to complete for food rather well. Tusk जो है इसे इनेबल करता है कंप्लीट फूड रेदर वेल, यानी कि भोजन के लिए। uh, लेकिन इससे ये दा, इन दांतों से भोजन चबाता नहीं है, ये ध्यान रखना आप। ये टस्क केवल दिखावटी दांत होते हैं, बाहर के कार्य करते हैं, हेल्प करता है। लार्ज पिलर लाइक लेग्स, इसके जो लेग होते हैं वो पिलर जैसे होते हैं, लार्ज पिलर जैसे। The four large pillar like leg balance its bulky body by providing a broad base. The cushions like pad under its feet provide cushion during walking. तो यहाँ पे इसके जो uh, पैर होते हैं वो पिलर जैसे होते हैं, प्रोवाइडिंग अ ब्रॉड बेस, जो कि एक बहुत चौड़ा बेस उसको देते हैं। The cushion like pad under its feet provide cushions during walking. तो ये क्या करते हैं, वॉकिंग के समय एक तो इसके पैर जो है चौड़े होते हैं तो आराम से ये धंसता नहीं है आसानी से सॉइल के अंदर, है ना। तो आपका ये चैप्टर था, आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। मैं जल्दी से आपको इसके क्वेश्चन आंसर जो है प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। आप जल्दी से क्वेश्चन आंसर करिएगा और उसके बाद इसकी एक्सरसाइज आपको कंप्लीट करा देंगे और उसके बाद ये चैप्टर आपका दोबारा से रिवीजन होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो ये आपका बायो का चैप्टर था और ये कंप्लीट हो गया है। Thank you.